Hello everyone, welcome to the channel of KV Teachers Guild. Students, this is part 2 of class 6 science chapter fiber to fabric. Fiber क्या होता है? कैसे उससे को फिर यान में convert किया जाता है? यान से फिर आपका fabric बनता है. यह सबी topics हम लोग previous वीडियो में cover कर चुके हैं. Type of fabric, natural fabrics क्या होते हैं, synthetic fabric क्या होते हैं. उन्ही fabrics को कुछ detail में अभी हम पढ़ेंगे. Fiber से fabric बनाने के process को हम क्या कहते हैं? तो चलिए, start करते हैं. We were on page number 20. Some plant fibers. अब हम कुछ plant fibers के बारे में पढ़ते हैं. दो हमने देखे थे, plant से जो मिलते हैं. One was cotton and the other was jute. Cotton के बारे में पढ़ेंगे. Have you ever made wicks for oil lamps? दिया आपके घर में जलता हो अगर. उसके लिए जो बत्ती बनाते हैं, क्या आपने कभी वो बनाई हैं? What do you use for making these wicks? उन बत्ती को बनाने के लिए वैसे आजकल बनी बनाई भी आते हैं. आप क्या यूज़ करते हैं? Cotton यूज़ करते हैं, obviously. This cotton wool is also used for filling mattresses. वही जो cotton हैं, जिससे आपने वो wicks बनाई हैं, वो यूज़ की जाती हैं, आपके घरों के mattresses, गद्दे को फिल करने में, quilts, रजाईयों को फिल करने में, and pillows. तक या जो होते हैं, उनमें filling के लिए भी यूज़ की जाती हैं वो. Take some cotton wool, थोड़ी सी cotton wool ले लीज़े, pull it apart, उसको अलग-अलग कर लीज़े, and look at its edges, और उसके edges जो निकले हुई है साइड से, उनको ध्यान से देखिए, What do you observe? आप क्या देखते हैं? आप देखेंगे, बहुत छोटे, thin strands, बहुत पतले-पतले से आपको भागे जैसी एक वो दिखाई देगी, That you see are made up of cotton fiber, वो जो है, वो cotton fiber की ही बनी हुई है, Where does this cotton wool come from? वो जो cotton wool है, वो आती कहां से है, कपास आती कहां से है, It is grown in the fields, खेतों में वो उगाई जाती है, Cotton plants are usually grown at places having black soil, जहां पर काली मिट्टी black soil होती है, वहां पर cotton plants उगते हैं, and warm climate, और climate थोड़ा सा गरम होना चाहिए, बहुत थंडी जगों पे नहीं होगी है, Can you name some states in our country where cotton is grown? हमारे देश में cotton किन-किन states में होती है, उनके कुछ नाम आप बता सकते हैं, सबसे पहले हैं, गुजरात, देनराजस्थान में भी होती है, MP में होती है, तमिलनाड में होती है, है ना, ये कुछ states हैं जिन में की कपास उगाई जाती है, है, the fruit of the cotton plant, उसका जो fruit होता है, सबसे पहले जो fruit आता है, उसको cotton balls बोलते हैं, actually, are about the size of lemon, वो बहुत बड़ा होता है, लगभग एक नीबो के size का होता है, after maturing, जब वो mature हो जाता है, बड़ा हो जाता है, the balls burst open, वो जो balls हैं उसके, वो burst हो जाती है, मतलब एक तरीके से, burst means फटना होता है, उसमें अलग हो जाता है, अंदर से वो, जो है, कैसे समझाएं, एक picture आपको दिखाती हूँ, ये देखे, ये आपका cotton fruit है, जो cotton के पेड़ पे आता है, उसके बाद ये burst होता है, फटता है, तो इस तरीके से, ये इस में से cotton, जो आपकी कपास है, वो बहार आ जाती है, ये flower होता है, जिसको की अलग किया जाता है, उसके बाद, और आपका इसी से ही threads बनाके, यान बनाके, और fiber बना, fabric बनता है, ये cotton का fiber है, जो white आपको ओपर दिख रहा है, ओके, ये fruit है, चलिए आगे पढ़ते हैं, तो cotton plant का जो fruit जो है, वो burst होता है, mature होने के बाद, and seed covered with a cotton fiber can be seen, एक seed होता है, बाहर की तरफ, जिसके अंदर cotton fiber होता है, आपका, have you ever, नीचे की तरफ ऐसे होगा, seed जो है, और यहाँ पे बीच में white color का fiber आपका होता है, have you ever seen a cotton field that is ready for picking, कि आपने कभी cotton का field देखा है, खेद देखा है, जो की मतलब अभी picking के लिए ready हो, उसमें स like a field covered with snow, एसा लगता है कि snow से covered, बर्फ से ढखा हुआ है, क्योंकि बिल्कुल white दिखाई देता है, या बीच बीच में, एसा लगता है, फिल्ड जो है, जो snow से covered है, from these balls, जो cotton balls है, cotton is usually picked by hands, generally उसमें जो से जो cotton है, अंदर की तरफ जो white color का fiber है, उसको आप अलग करते है, हाथो से ही, fibers are then separated from the seeds, by combing, उसके बाद comb करके, जिसे आप अपने बालो में comb करते है, ऐसे उसमें balls में comb की जाते है, क्योंकि इसके अंदर छोटे-छोटे seeds भी होते है, बीच भी होते है, बीच को अलग किया जाता है, ऐसे देखिए, एक कॉम जैसा, कॉम जैसा नाम इसलिए रखा इस process में cotton के fiber से, उसके seeds को अलग किया जाता है, उसे हम ginning बोलते है, ginning was traditionally done by hands, पहले तो ginning हातों से ही की जाती थी, these days machines are also used for ginning, लेकिन आजकल machines भी है, ये काम करने के लिए, इस process को बोलते है, ginning, combing के थ्रूजों किया जाता था, पहले, अब machine से भी होता है, अब हम बात कर जूट की, जूट fiber is obtained from the stem of jute plant, ये जो है, ये जूट plant के stem तनी से मिलता है, जूट आपको, it is cultivated during the rainy season, ये जो बारिश का season है, उसमें cultivate किया जाता है, उसमें उगाया जाता है, इन इंडिया, jute is mainly grown in West Bengal, जूट जो है, वो में वेस्ट बेंगोल में, बिहार में और असाम में जहां पर बारिश थोड़ी सी जादा हो, the jute plant is normally harvested when it is at flowering state, जब वो flowering की state पर होता है, फूल उसमें आने लगते हैं, तब इसको harvest किया जाता है, काटा जाता है, the stem of the harvested plant are immersed in water for few days, इसको काट के, इसको जो stem है, इसको तना है, यहां पर तो आपको सिर्फ एक प्लांट दिखा जाता है, जब यह बड़ा हो जाता है, उसके बाद इसके तने को काट के, जो डंडी होती हो, कई दिनों तक पानी में भिगा के रखा जाता है, ताकि stem के ऊपर जो लेयर है, वो फूल जाए थोड़ी सी, इमर्ज करके, मतलब दुबा के रखा जाता है, पानी के अंदर चलिए, next, to make fabric, all the fibers are first converted into yarn, कोई भी fabric, अगर आप कोई भी कपड़ा बनाना चाह रहे हो, तो सबसे पहले आपको उस fiber से yarn, यानि की धागा बनाना पड़ेगा, यह देखे, यह यान है, जिसे cotton yarn आप बनाते है, अगर आपने किसी को देखा है, सूत काते होए, तो आपने यह कैसे किया जाता है, spinning cotton yarn, cotton yarn की spinning, देखते हैं, कातना काते कैसे, you can try making cotton yarn yourself, आप खुद भी cotton yarn बनाने को try कर सकते हैं, hold some cotton wool in one hand, एक हाथ में थोड़ा cotton wool ले लीजे, रुई ले लीजे आप, pinch some cotton between the thumb, थोड़ी सी रुई, हाथ में पिंच करिए, चुटकी में लीजे, and four fingers of other hand and now gently start pulling out the cotton, बहुत अराम से cotton को pull करना शुरू करिए, खीचना शुरू करिए, while continuously twisting the fiber, और continuously जो fiber आपके हाथ में उसको twist करते रहिए, गुमाते रहिए, are you able to make a yarn, और देखिए कि आप धागा बना पाते हैं, जैसे इसने बनाया हैं, थोड़ा सा मुश्किल होता है, यह वैसे, the process of making yarn from fibers are called spinning, यान बनाना धागा बनाना fiber से उसको spinning कहते हैं, कातना जिसे आप हिंदी में, in this process, fibers from a mass of cotton wool are drawn out and twisted, इसमें क्या होता है, जो cotton का जो fiber है, रुई जो है, उसको twist किया जाता है, drawn out, खीचा जाता है, और एक तरफ से उसको लगतार गुमाया जाता है, this bring the fiber together to form a yarn, इ यान धागा बन जाता है, the simple device used for spinning is a hand spindle, अराम से जो एक आप जिससे ये spin कर सकते हैं, उसको कहा जाता है, hand spindle, जिसको तकली कहते हैं, अगर यहाँ पे picture दी हुई हो, नहीं दी हुई है, तकली की, तकली की, तकली ऐसा होता है, अचली एक लंबा सा ये होता है, अगर आपने बीच में यहाँ पे एक round ये लगा रहता है, अधर से घूमता रहता है, और thread दूसरी तरफ बनता रहता है, another hand, ये रहा, ये तो रही तकली, ये फिर भी थोड़ा सा modern है, पहले तो लकडी का बनता था, another hand operated device, एक और device जो हातों से ही operate होता है, that is called चर्खा, उसको हम चर्खा कहते हैं, use of चर्खा was popularized by Mahatma Gandhi as a part of independence movement, आप जानते हैं, गांधी जिनने चर्खे को बहुत popularized किया था, जब आजादी की हम लोग लडाई लड रहे थे, he encouraged people, उन्होंने लोगों को encourage किया, कि to wear clothes made up of house spun yarn, घर में spin किये हुए, घर में काते हुए, सूत के ही आप कपड़े पहन जाता था, and shun important clothes made in mills to Britain, और जो imported clothes बहार से जो clothes लाए गए थे, Britishers के द्वारा, अंग्रेजों के द्वारा, महां की mill में बने हुए, उनको, उनका use बंद करिए, to popularize and promote Khadi, Khadi को popular करने के लिए, और promote करने के लिए, the government of India constituted a body called Khadi and Village Industrial Commission in 1956, 1956 मे भारतिय सरकार ने एक institute भी बनाय जिसका नाम है, Khadi and Village Industries Commission, spinning of yarn on the large scale is done with the help of spinning machines, आजकल तो spinning जो होती है, वो बड़े scale पर आपको करने के चर्खे से आप बहुत जादा नहीं कात सकते, आदमी कितना काम करेगा, वो machines पर होती है, after spinning, spinning के बाद, yarns are used for making fabric, जो धागे है, इनको एक साथ जोड़के fabric कपड़ा बना है, और उनसे fiber से आपके yarn कैसे बनता है, अब हम देखेंगे yarn to fabric, उस yarn से fabric कैसे बनता है, there are many ways by which fabrics are made from yarn, the two main process are weaving and knitting, weave करना, बुनना, okay, and knitting, दोनों ही बुनना, बुनना ही ही बोलते है, दोनों को, weave करना क्या होता है, in activity 2, you might have noticed that, fabric is made up of two sets of yarn arranged together, दो यान के set होते हैं, जो एक सा अरेंज करके बनाए जाते हैं, the process of consists होते हैं, एक तो बिल्कुल सीधे, आप जो भी कपड़ आपने पहना है, आप चाहे उसमें देख लीजे, एक तो बिल्कुल ऐसे धागे होते हैं, और एक ऐसे होते हैं, तब जाके वह आपका कपड़ा बनता है, और बहुत पास में जैसे भी आप समझे, to make fabric is called weaving, उस process को weaving कहते हैं, let us try to weave some paper strips, आप paper strip को weave कर सकते हैं, paper strips काटे हैं, लंबी-लंबी 30 cm की, और उनको जैसे हैं पे पिक्चर में दिया हुआ है, ऐसे रख दीजे, देखिए, पहले कुछ सीधी रखिए ऐसे, उसके बाद एक के बीच में इस तरीक अभी weave किया जाता है, इंतिगर 3.12 का A, ओके, ठीक है, यह तो वैसे बताएगा, strips आपको weave करने हैं, ऐसे pattern जो है, आपका उसमें लगता है, खेर, यह देखे, यहाँ पर यह hand loom के through weave कर रहे हैं, बीच में यह लगा जाता है, threads इनके बीच में होते हैं, यह बिलकुल सीधे क स्कॉंबिंग के process से इनको, in a similar manner, जैसे आपने यह वीव किया, आप चाहे तो ट्राइ कर सकते हैं, घर में लंबी-लंबी strips काटके, वीव कर सकते हैं, इसी तरीके से two set of yarn, दो धागो के जो set होते हैं, वो एक साथ वीव किये जाते हैं, फाबरिक कपड़ा बनाने के लिए, the yarns are much thinner than the paper strip, paper strip तो आपकी मोटी है, yarn obviously जो धागे होते हैं, वो बहुत पतला होता है, weaving of fabric is done on looms, यह जो है loom के उपर किये जाती ही, देखे, यह है loom, the loom are either hand operated और power operated, hand loom भी हो सकता है, जिसको आप हाथ से उपरेट करने हैं, फिर बिजली से चलने वाला भी हो सकता है, यह है hand loom, okay, इसमें थरड को ऐसे किया जाता है, फिर ऊपर नीचे करके धर से लगाया जाता है, तब जाकि आपका cloth बनता है, कितना मुश्किल काम है, knitting, अब हम बात करते हैं, बुनाई knitting, जो आपकी मदर भी करती होंगी, have you noticed how sweaters are knitted, क्या आपने notice किया है, अभी sweaters कैसे बनते हैं, in knitting, a single yarn is used to make a piece of fabric, इसमें एक ही yarn जो है, वो fabric बनाने के लिए यूज किया जाता है, have you ever pulled the yarn from a pair of socks, अगर अगर अपने सॉक्स एक यान एक धागा बार निकाले, क्या होगा, a single yarn gets pulled out continuously as the fabric gets unraveled, आप अगर एक धागा निकाले तो आप देखेंगे कि पूरे उसमें से जो है थ्रेड्स फिर निकलने शुरू हो जाते हैं, आप स्वेटर में से बीच में से अगर एक धागा निकालेंगे तो आप देखेंगे उसके बाद continuously वो निकलते ही रहेंगे, क्योंकि वो knitting के through बना हुआ है, socks and many other clothing items are made up of knitted fiber, आपके socks and many other clothing items are made up of knitted fiber, आपके socks और बहुत सारे clothing items बनाये जाते हैं, कपड़े बनाये जाते हैं, और उन कपड़ों को फिर अलग-अलग dresses बनाने के लिए various clothing items बनाने के लिए यूज किया जाता है, अब हम बात करते हैं, history of clothing material है, जो clothing material के क्या history रही है, कैसे हम यहां तक आए, have you ever wondered what material people use in ancient times for clothes, क्या आप कभी सोचते हैं कि पह People use the bark and big leaves of trees, लोग हो सकता है, पेडों की जो छाल है उसको या फिर बड़े जो पत्या है, उनको यूज करते होंगे, और animal skin, क्योंकि वो hunting करते थे, animal skin यूज करते होंगे, and furs या फिर उनके fur to cover themselves, अपने आपको cover करने के लिए, उसके बाद people begin to settle in agricultural communities, अपने history में पढ़ा हो अलग-अलग twigs है, जो आपके पतली थोड़ी टहनिया है, उनको वीव करना शुरू किया होगा, उनको बुनना शुरू किया होगा अपस में, घास को into mats, उनके mat चटाईया बनाई होगी, baskets बनाई होगी, vines जो हमारी बेल होती है, animals fleece, उनके जो हैर होते है, या फिर उनके कपड़ा बनाया होगा, ऐसा लगता है कि ऐसे ही शुरू हुआ होगा, इस सब चीज़े, the early Indians were fabric, Indians bore fabric made up of cotton that grew in the region near river Ganga, Ganga के पास में जो लोग रहते थे, वो cotton उगा के उसकी कपड़े पहना करते थे, भारतिय लोगों की अगर हम बात करें, Flax is also a plant that give natural fiber, Flax हम बोलते है, पटसन को, अगर आपने कभी नाम सुनाओ, जैसे जूट होता है, उससे अलग किया जाता है, ऐसे एक पटसन भी होता है, फ्लाक्स भी होता है, जिसको की, जो पेड है आपका उसका, उसकी बार्क को, उसकी जो चाल है, उसका जो ट्रंक है, उस पर पहले, cotton as well as flax, cotton भी और flax पटसन भी, यानि कि जो आपकी कपास है, और पटसन दोनों ही कल्टिवेट किये जाते हैं, थे, नाइल रिवर के पास में, जिप में हम जानते हैं, सिर्फ एक ही रिवर है, नाइल, and were used for making fabric, और उनी से ही कपड़े बनाए जाते थे, इन दोस पर, many different ways of draping fabric were used, और fabric को drape करने के, लपेटने के अलग-अलग तरीके थे, with the invention of the swing needle, जब swing needle introduced हुई, जो सुई है आपकी सिलने वाली, वो introduction हुआ उसका, किसी ने वो बनाई, people started stitching fabric to make clothes, लोगों ने fabric को stitch करना, जो है, सिलना शुरू कर दिया, कपड़े बनाने के लिए, stitch clothes have gone through many variations since this invention, यह तो आप देखी रहे हैं, बहुत सारे changes, stitch जो कपड़े हैं, ने-ने fashion आते हैं, कैसे आप पहनते हैं, ने fabrics आ गए हैं, but it is not amazed that even today, लेकिन बढ़ी amazing बात है कि आज भी लोग, साड़ी, दोती और लोंगी तर्बन पहनते हैं, used as unstitched piece of fabric, जो कि unstitched है, साड़ी को सिलने की जरूरत नहीं पढ़ती, धोती को सिलने की जरूरत नहीं पढ़ती, लोंगी टर्बन जो पहनते हैं, सर के उपर उसको भी सिलने की जरूरत नहीं पढ़ती, तो ऐसे ही, यनि कि unstitched वाले भी आज तक चल रहे हैं, वो भी fashion में है, just as there is a large variety in the food eaten, all over the country, जैसे कि food जो ह उसका fiber बनाया जाता है, जो धागे है, और धागे को spin करके फिर यान बनाया जाता है, यान, knitting, fabric या weaving, sorry, knitting या weaving के थूरू बनाया जाता है, उससे फिर कपड़ा बनता है, fabric बनता है, okay, so that's all students, ये था आपका chapter, hopefully chapter आपको clear हो गया होगा, इसके question answers हम लोग, NCRT की जो question है, की quiz भी upload कर दी जाएगे, so thank you so much for watching,